नमस्कार, मैं हूँ अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आप सभी का स्वागत है। नजर डालते हैं पंचांग पर।
शुक्रवार 11 October 2024, शुभ विक्रम संवत 2081, संवत्सर का नाम कालयुक्त, शाके संवत 1946, हिजरी संवत 1446, मुस्लिम मास रबीउल सानी सात, अयन दक्षिणायन, ऋतु शरद मास आश्विन पक्ष शुक्ल।
बताते हैं आपको aaj kaun si tithi है और पंचांग के मुताबिक यह आपके लिए क्या फलदायी है।
शुभ तिथि अष्टमी जया संज्ञक तिथि दोपहर बारह सात तक, तदनंतर नवमी रिक्ता संज्ञक तिथि प्रारंभ हो जाएगी। आज महाअष्टमी भी है। अष्टमी तिथि में मनोरंजन के कार्य, रत्न परीक्षण, विवाह आदि मांगलिक कार्य, वास्तुकर्म, प्रतिष्ठा व शस्त्र धारण आदि कार्य सिद्ध होते हैं। नवमी तिथि में शुभ कार्य वर्जित है।
जानिए पंचांग के अनुसार आज कौन सा नक्षत्र है, नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, ये क्या फलदायी हो सकते हैं।
नक्षत्र उत्तराषाढ़ा ध्रुव व धर्मुख संज्ञक नक्षत्र अंतरात सूर्योदय पूर्व प्रातः पाँच पच्चीस तक, तदंतर श्रवण चर व उधर्मुख संज्ञक नक्षत्र है। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में देव स्थापन, विभूषित करना, गृहारंभ, प्रवेश, यात्रा, विवाह व व्यापार व्यवसायारंभ आदि कार्य शुभ कहे गए हैं।
पंचांग में आज के योग पर नजर डालें तो आज कौन-कौन से योग बन रहे हैं, इनमें विशिष्ट योग कौन सा है ये भी आपको बताते हैं।
योग सुकर्मा नामक नैसर्गिक शुभ योग रात्रि दो छियालीस तक, तदंतर धृति नामक नैसर्गिक शुभ योग है। विशिष्ट योग सर्वार्थ सिद्धि व रवि योग नामक दोष समूह नाशक शुभ योग अंतरात शाम पाँच पच्चीस तक है। करण भव नामकरण दोपहर बारह सात तक, तदुपरांत बालवादीकरण क्रमशः है।
नजर आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों पर भी डाल लेते हैं।
व्रतोत्सव आज दुर्गा अष्टमी, महाअष्टमी, सरस्वती बलिदान, महानवमी व्रत व पूजा के लिए। अन्नपूर्णा परिक्रमा दोपहर बारह सात पर पूर्ण। मेला दशहरा उत्सव तीन दिन का प्रारंभ कोटा राजस्थान। मत्स्य उत्सव दो दिन का प्रारंभ अलवर राजस्थान। मेला ज्वालामुखी व तारा देवी हिमाचल प्रदेश। लोकनायक जयप्रकाश नारायण जयंती तथा मनवादी है। आज आठवें नवरात्रा पर भगवती महागौरी की आराधना की जाती है।
और अब जानिए ज्योतिषियों के मुताबिक पंचांग में चंद्रमा की स्थिति क्या रहने वाली है। राहुकाल और दिशाशूल के बारे में भी जानिए।
चंद्रमा चंद्रमा धनु राशि में पूर्वाह्न ग्यारह इकतालीस तक, तदनंतर मकर राशि में रहेगा। दिशाशूल शुक्रवार को पश्चिम दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज पूर्वाह्न ग्यारह इकतालीस तक पूर्व दिशा की व इसके बाद दक्षिण दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहु काल मध्यमान से प्रातः साढ़े दस बजे से दोपहर बारह बजे तक राहु काल वेला में शुभ कार्यक्रम यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
तो आइए बढ़ते हैं एक और महत्वपूर्ण विषय की ओर और जान लेते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए के बारे में।
शुभ मुहूर्त उपर्युक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार आज उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में विपणी, व्यापार आरंभ, सगाई रोका, राजकीय सेवा प्रारंभ व पद स्थापन आदि कार्यों के यथा आवश्यक शुभ मुहूर्त है। श्रेष्ठ चौघड़िए आज सूर्योदय से पूर्वाहन दस सैंतालीस तक क्रमशः चढ़लाभ व अमृत, दोपहर बारह चौबीस से दोपहर बाद एक चालीस तक शुभ तथा शाम चार तैंतीस से सूर्यास्त तक चर के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं एवं दोपहर ग्यारह पचास से दोपहर बारह छत्तीस तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है।
और अब आपको बताते हैं जिन बच्चों का जन्म आज हुआ है, ज्योतिषानुसार उन बच्चों की राशि क्या होगी और उनका स्वभाव कैसा रह सकता है।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम भे, भो, ज, जी, खी आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। पूर्वाहन ग्यारह इकतालीस तक जन्मे जातकों की जन्म राशि धनु व इसके बाद जन्मे जातकों की जन्म राशि मकर है। धनु राशि के स्वामी बृहस्पति व मकर राशि के स्वामी शनिदेव हैं। इनका जन्म ताम्रपात से है। सामान्यतः ये जातक होशियार, चतुर, परोपकारी, विनम्र, शांत, धर्मपरायण, सुखी, विनीत और सर्वप्रिय होते हैं। इनका भाग्योदय इकतीसवें वर्ष तक होता है। धनु राशि वाले जातकों के कार्य क्षेत्र में आ रही समस्याओं का समाधान होगा। परिश्रम से आर्थिक लाभ भी होगा।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र और चौघड़िए आदि के बारे में जाना आपने। उल्लेखनीय है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।